अलो गाइज, I am your buddy educator, शेशी शेखर, तो basically अगर बात करें NEET 2022 वालों की तो उनकी तयारी अच्छी चल रही है, उनकी Physics, Chemistry और Bio Classes आरण्ध मनी चैनल पे बहुत प्रॉपरली चल रही है और मुझे उम्मीद है वो उसको अच्छे से कर भी रहे होंगे पर सवाल अब उनका नहीं है क्योंकि उनका course almost complete हो चुका है, उनकी preparation अपने सही track पे है और उनका paper अब आने वाला है पर सवाल अब उन बच्चों का है जो अगले साल paper देने वाले हैं, खासकर मैं उन बच्चों की बात कर रहा हूं जो अभी 12th में है, जो अगले साल paper देंगे और अगर वो क्या सोच रहे हैं कि सर हम paper देंगे, पर वो अभी भी doubt में है कि मैं सर clear कर पाऊंगा कि नहीं clear कर पाऊंगा, क्यों? क्योंकि सर हमने 11th उतना seriously नहीं लिया, और अब हम थोड़ा सहर disappointed feel कर रहे हैं कि हमने अपने आप सही कि हमने 11th क्यों नहीं किया तो क्या उनके लिए neat 2023 संभव है? तो उसका जवाब आपको आज इस वीडियो में मिल जाएगा, basically ये वीडियो हम उनहीं के लिए लेकर आये हैं और हम बताना चाते हैं, हाँ भाई, तुम्हारे लिए neat 2023 भी संभव है अभी भी, चाहे तुमने अपना 11th कितना भी बरबाद कर दिया हो, कोई फरक नहीं पड़ता, इस साल हम तुम्हारा एक साल में 11th और 12th पूरा ऐसा कराने वाले हैं कि तुम्हें ने 2023 के टाइम, एक साल अप पीछे देखोगे, तो रिलाइस करोगे कि तुमने कितनी long journey कर लिया है, और तुमने कितना खुद अच्छीव कर लिया ह पर सवाल ये उड़ता है क्या, ये केवल हमारे कराने से होगा, या ये इसमें आपको भी हमारा साथ देना होगा, तो इसी में एक English की बहुत famous quote है के हर किसी के लिए, अगर वो आपने कभी पड़ी हो, it's on you, always been and it always be, मतलब basically अगर आपको कोई लड़ाई लड़नी है और आप ये दूसरे के कंधे पर रखके लड़ने की सोच रहे हो, तो कभी ना कभी गिर जाओगे, तो इसका मतलब क्या है, अगर आप कोई लड़ाई लड़ने जा रहे हो, तो वो हमेशा आपको ही लड़नी है, आपको ही लड़नी पड़े ही की और आप पे ही dependent है, अगर ये आप सोचते हो कि हाँ भाई कोई और हमको आके ये युद्जित्वा देगा, तो आप सबसे जादा गरत फैमी में जी रहे हो, तो सवाल ये है कि भाई, अब आप 12th में आ गए हो, आपने अपनी 11th almost complete कर ली है, तो basically scene ये है कि आपको अगले साल दो काम करने हैं, अगर आप अभी 12th में हो, तो अगर हम उन दो काम की बात करें, तो दो काम क्या है, पहले वो समझेंगे, देखो, सबसे पहला काम है बड़ी, कि आप अगले साल एक तो नीट का पेपर देने वाले हो, जिसको हम बोलना है, नीट 2023, ठीक्या बोलना है बड़ी हम उसको, हम उसको बोलना है, नीट 2023, आप अगले साल एक तो यह पेपर देने वाले हो, और इससे पहले आप एक और important paper डोगे, जिसको हम बोलते हैं, boards, दो paper देने वाले हो, और दोनों paper हमारे लिए equally important है, ऐसा नहीं है, कि हम दोनों म साथ खास बात क्या है, कि आपके boards और नीट 2023 का syllabus, almost same है, क्या है, syllabus almost same है, ठीक है, syllabus की PDF, detailed PDF, board की और नीट 2023 की, मैं आपके telegram channel पे भी डाल दूँगा, अपना telegram channel क्या है, ये रहा नीचे, उम्मीद, नीट, यूजी, इसको जाके अगर अभी तक आपने जॉइन नहीं किया है, तो कर लो, यहाँ पे मैं आज शाम या कल तक इसकी syllabus की PDF भी डाल दूँगा, ठीक है, और दूसर channel है, हमारा आनन्दमनी 001, उसको भी जाके जॉइन कर ले ना, क्यूंकि उसमें भी अभी कुछ दिनों में sequence वाले order में डाल देंगे, ठीक है, तो अब समझो, आप अगले साल बड़ी देने वाले हो, नीट 2023, और साथ में देने वाले हो, बोर्स, दोनों अपने आप में important है, और दोनों का syllabus सबसे important बात है, same है, ठीक है, तो अब सबसे पहले, हम आपके लिए संभव बैच चालू करने वाले हैं, क्योंकि हम मानते हैं, क्योंकि आपके लिए नीट 2023 अभी भी संभव है, और इसको हमें संभव बनाना है, तो हम आपके लिए संभव बैच जॉइन करना है आपको YouTube पे, जो की हम कल से चालू करने वाले हैं, संभव बैच, ठीक है, सर आपने कहा कि हमारा 11 खराब हो गया है तो सर क्या आपको 11 पहले नहीं पढ़ाना चाहिए था अभी आपने 12 बोला सर मैंने क्या सही सुना बिलकुल आपने बिलकुल सही सुना सुनिये मेरी बात को अगर आप इस साल 12 में है ठीक है तो एक चीज समझेगा आप अभी स्कूल जा रहे हैं या फिर अगर नहीं भी जा रहे हैं तो बैसिकली आप अभी बढ़ तो इस समय आप 12 का फिजिक्स・कैमिस्ट्री और बायवजी पढ़ रहे हो यह बात Softrum iter आप्स्कैमिस्ट्री और बायवजी पढ़ते हुएस। अगर हमने सोचो संभव बैच में 11 चालू किया तो आपको 11 का physics, chemistry और biology पढ़ना पढ़ेगा इसका मतलब दिन में अगर हम बोलें तो आपको 6 chapters में concentrate करना पढ़ेगा बोलो हाँ या ना ठीक है 6 chapter में जब आप दिन में एक साथ concentrate कर रहे होगे तो आप किसी भी एक chapter में completely, dedicatedly उसको नहीं पढ़ पाओगे मानते हो बात को तो हमने कहा सर इससे भी अच्छा एक काम क्या करते हैं कि आप school में इस समय या college school जो भी आप बोलते हो उसके लिए आप क्या पढ़ रहे हो उसके लिए आप 12th का physics, chemistry और biology पढ़ रहे हो हमने कहा सर इक काम करते हैं संभव बैच में भी हम क्या करते हैं 12th चालू करते हैं और 12th का ही हम क्या चालू करेंगे physics, chemistry, biology ठीक है according to NCRT तो उससे होगा क्या बड़ी आपका 12th का board का portion आपके school और need, दोनों का साथ साथ, board और need, दोनों का syllabus, same almost, दोनों में completely, हमें NCRT dependent ही रहना पड़ता है तो उसका board का syllabus हमारा क्या हो जाएगा? NCRT के according, पूरा का पूरा हम खतम कर लेंगे तो इससे क्या होगा? हमारा board और need, दोनों ही बड़ी, बिल्कुल sorted हो जाएँगे, दोनों ही हमारे एकदम clear हो जाएँगे मानी बात, समझ में आया? अब सोचो, after 2 और 3 months या maximum 4 months ठीक है? इतना ही time लेने वाले है कि वहल 12th खतम करने के लिए 12th खतम करने के लिए हम maximum body में बता रहा हूँ, हम आपका 3 से 4 months लेने वाले हैं तीन से 4 months में हम क्या करेंगे? नीट का आपका क्या करेंगे? तीधा सीधा पूरा 12th खतम हो जाएगा अब जिस दिन आपका नीट का 12th खतम होगा, इसका मतलब क्या होगा? आपका board की preparation का नीट खतम और 12th का board खतम, अब मुझे साल बर board की tension बिलकुल नहीं लेनी, अब मुझे बचे हुए time में अपना, जो मेरा 11th बरबाद हो रखा था, वो 11th अब मैं cover कर लेता हूँ और उस time पे हम लगेंगे किसमें अपने 11th के physics, chemistry और biology में है, और अपन 11th का physics, chemistry और biology भी पढ़ लेंगे, बताओ, ये चीज़ सब को समझ में आई की नहीं आई, clear है? तो आपको plan clear हुआ, एक broad plan clear हुआ, अभी इसका detailed plan का भी मैं वीडियो बना दूँगा कि पूरे एक साल तक आपका क्या plan होना चाहिए अपना need 2023 clear करने के लिए, ठीक है? उसका भी मैं वीडियो बना दूँगा, मैं ये वीडियो बना दूँगा कि किस चीज़ से आपको पढ तो मैं आपके सारे वीडियो बनाता चलूँगा line by line पर सवाल ये है, करना आपी को है, it will always be you, ये हमेशा याद रखना, सामने लिख लो, किसी भी दिन भूलना कि तुम्हें लगे कि पापा है ना, मम्मी है, भाई है, सर है, नहीं, कोई भी है पर it will always be you, ठीक है तो याद र रखने वाली बात क्या है, तुमको हकते में, तुमारी six days class होंगी संभव बैच में, अगर संभव बनाना है, नी 2023 को तो छे दिन तुमारी class होंगी संभव बैच में, ठीक है, मतलब all most Sunday छोड़के हर दिन तुमारी class है, हर दिन हमने केवल तुमारे लिए दो classes रखी है, only two classes, ठीक है, जैसे अगर आपकी आज physics और chemistry हुई, तो कल chemistry और biology होगी, पर सो physics और biology होगी, फिर आपकी physics chemistry, फिर chemistry biology और physics biology, sorry, physics और biology, exactly, तो आपकी 6 दिन ऐसे classes चलेंगी, इसका मतलब दिन में बड़ी, आपकी अगर चेक करोगे, दो ही classes है, और दोनों classes का duration हमने रखता है, two hours, मतल जब one hour ये वाली class, और one hour ये वाली class, ठीक है, दोनों घंटे हमने क्या क्या रखा है, एक एक घंटे हमने आपकी दोनों classes केवल रखी है, तो इसका मतलब आप पे ज़्यादा load भी नहीं आने वाला है, अब ये हमने क्यों रखा है, क्योंकि आप अगर इसके साथ school कर रहे हो तो आपका school ना छूटे, आप अगर कुछ और कर रहे हो, तो वो चीज़ ना छूटे, मतलब आपको दिन में burden ना आए, तो हम संभव बहत चालू करने वाले हैं, छोड़ना मत, वरना बाद में दिक्कत होगी, और संभव में मैं chemistry में most probably सबसे पहले आपका solution chapter चालू तो आपका 11th का mole concept और 12th का solution भी चालू हो जाएगा, solution से पहले solid state है, पर वो बहुत easy और independent chapter है, उसे 11th कोई concept नहीं चाहिए, तो हम कभी भी करनेंगे, ठीक है, सबसे पहले solution chapter करेंगे, तो अब सवाल ये है, कि आपको समझ में आया कि क्या आपको करना है, ठीक है, तो अब ब 2023 के लिए बिलकुल तयार रहना और अगले साल उसको फोड़ देना है, तो 12th वालो याद रखना, और अगर कोई बच्चा drop कर रहा है, अभी, ठीक है, तो वो भी इस boyach को join कर सकता है, अगर वो सोच रहा है, सर मैं इस साल तो paper दूँगा, अगले साल कभी दूँगा, ठीक ह हो सकता है, ठीक है, और मेरा साल बहुत बड़ा syllabus रहे गया है, जो कि मैं इसे एक मन्त में नहीं cover कर सकता, तो वो भी इसको join कर सकता है, अब सवाल है 11th वालो के लिए, जो बच्चे 11th में वो वीडियो देख रहे हैं, वो उनके लिए एक और batch आ रहा है, जिसका आपको detail जल क्या नाम है, एक close loop में पढ़ना चाहते है, यूटूब में आप कहते हो ना, कि सब बहुत ज़्यादा बच्चे होते हैं, doubts नहीं पूछ पाते हैं, यह सब चीजे, तो अगर आप वहाँ पढ़ना चाहते हो, तो वहाँ पे हमने एक पहल batch launch किया है, केवल किसके लिए, NEET, U G 2023 students के लिए, जहां पूरी उम्मीर टीम आपको पहल batch में पढ़ा रही हो, चैशिखा मैं हो, शुभम सरो, विराद सरो मैं हूँ, आनन्द मनी सरो, नित्का मैं हो, प्रग्या मैं हो, सब आपको महाँ पढ़ा रहे हैं, वरुन सर भी हैं महाँ पे, तो सब आपको पढ़ा र बड़ी बात कि आपको हमारे telegram channels join करने पढ़ेंगे, अगर आपको notes चाहिए, फिर आप बाद में होगे सर, notes नहीं मिले, annotations चाहिए, keynotes चाहिए, formulas चाहिए, DPPs चाहिए, उसके लिए आपको हमारा telegram channel join करना ही पढ़ेगा, otherwise हमारे पास और कोई medium नहीं है, आप तक हम उसक को पहुचा सकें, ठीक है, तो मिलते हैं अपन सीधा संभव वैप की class में, तब तक के लिए बड़ी take care, bye bye, and अगर वीडियो पसंद आया हो, तो like जरूर कर देना, और कुछ पूछना हो, तो comments में पूछ लेना, और अगर आप यहाँ पे हो, तो चैनल तो आप subscribe करी चुके ह अगर नहीं किया है, तुरंत कर देना, ठीक है, चलो तब तक के लिए take care, bye bye, and love you all guys.